प्रणाम मित्रों, आज हम कक्षा नौ में विषय हिंदी में कविता चार कर्ण का जीवन दर्शन, जिनके कवि है रामधारी सिंह दिनकर। इस कविता का भावार्थ हम आज के इस वीडियो के भाग दो में पढ़ेंगे। प्रस्तुत खंड काव्यांश में रामधारी सिंह दिनकर जी ने भगवान श्री कृष्ण महाभारत के युद्ध पहले कर्ण से मिलने जाते हैं। वह कर्ण को बताते हैं, उन्हें पांडवों के पक्ष में रहकर पांडवों का साथ देना चाहिए। किंतु कर्ण भगवान श्री कृष्ण की इस बात पर सहमत नहीं है। वह भगवान श्री कृष्ण से कहते हैं, वह इस समय अपने मित्र दुर्योधन का साथ नहीं छोड़ सकते। वह ऐसे संकट समय में अपने मित्र दुर्योधन के साथ रहेंगे। इन पंक्तियों के आधार पर इन कविता का भावार्थ हम समझते हैं। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल, कर तल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। आइए पहले शब्दार्थ समझते हैं। वैभव विलास यानी धन दौलत, परवाह यानी चिंता, सरिता यानी नदी, निर्मल स्वच्छ, करतल यानी हथेली, निर्धन यानी दरिद्र। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल, कर तल से जरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। भगवान श्री कृष्ण से कर्ण कहते हैं, मुझे धन दौलत की इच्छा नहीं है, अपनी कोई परवाह नहीं है। मेरी यही इच्छा है कि उनके हाथों से दान की पवित्र नदी सदा बहती रहे और निर्धन को सदा सुखी बनाती रहे। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर प्राप्त विभव, चिंता प्रबोध अतल्पहास, कुछ चाक चिक्के कुछ सण विलास, पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। पंक्तियों के शब्दार्थ समझते हैं। केशव यानी भगवान श्री कृष्ण, विभव यानी धन दौलत, चिंता प्रभुत, प्रभुत यानी अधिक, अतल्प, अतल्प यानी बहुत थोड़ा, कम, हास यानी खुशी, चाक चिक्य यानी चमक। आइए पंक्तियों के भावार्थ समझते हैं। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव, चिंता प्रबोध अतल्प हास, कुछ चाक चिक्के कुछ सण विलास, पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। भगवान श्री कृष्ण से कर्ण कहते हैं, हे केशव, जिस राज्य का आप मुझे प्रलोभन देते हैं वह तो तुच्छ है। धन पाकर मनुष्य को क्या मिलता है? धन पाकर उसे अधिक चिंताएं और नाम मात्र की हंसी खुशी मिलती है। थोड़ी बहुत चमक दमक और थोड़े समय के लिए उसे सुख मिलता है, परंतु ये सारी चीजें यही छोड़ देती देनी है और खाली हाथ ही जाना पड़ता है।
आगे देखिए, मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन सा भार न धोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। पहले शब्दार्थ समझिए। मुझसे जो मनुष्य होते हैं, कंचन, कंचन यानी सोना, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। रतन यानी रत्न, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दानी हृदय का देते हैं। इन पंक्तियों का भावार्थ समझते हैं। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दानी हृदय का देते हैं। कर्ण श्री कृष्ण से कहते हैं, मुझसे मनुष्य सोने का भार न ढोते हैं, सुख वैभव में अपना जीवन नहीं बिताते हैं, वे लोगों में बांटने के लिए धन की प्राप्ति करते हैं, वे संसार से कभी कुछ नहीं लेते हैं, अपने हृदय का दान ही करते हैं, दुखी लोगों पर सदा दया करते हैं। प्रासादों के कनकाभ शिखर होते कबूतरों के ही घर, महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है, बसता वह कहीं पहाड़ों में, शैलों की फटी दरारों में। शब्दार्थ समझते पहले। प्रासाद यानी महल, कनकाभ यानी स्वर्णिम आभा वाले सुनहरे, होते कबूतरों के घर। महलों में गरुड़ न होते हैं, कंचन पर कभी न सोता है। कंचन यानी सोना। बसता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। सैलों यानी पर्वत, दरार यानी दरर। आइए पंक्ति का भावार्थ समझते हैं। प्रासादों के कनकाब शिखर होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। कर्ण भगवान से कहते हैं, सोने जैसी चमक वाले राजमहलों की चोटियों में कबूतरों के घर होते हैं। गरुड़ पक्षी कभी महलों में नहीं होता, वह स्वर्णिम बिछाने पर नहीं सोता, उसका निवास तो सदा पहाड़ों में ही होता है। पहाड़ों की फटी दरारें ही उसका घर बनती है। आगे देखिए, होकर समृद्धि सुख के अधीन, मानव होता नित तपक्षीण, सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। शब्दार्थ समझते हैं। होकर समृद्धि सुख के अधीन, अधीन यानी सेवक, मानव होता नित तपक्षीण, तपक्षीण यानी प्रभावहीन, सत्ता किरीट, किरीट यानी मुकुट, मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर ये वही मनुष्य को खाता है। अब इन पंक्तियों का भावार्थ समझते हैं।
होकर समृद्धि सुख के आधीन मानव होता नित तप क्षीण। धन दौलत प्राप्त कर मनुष्य गुलाम बनकर अपना तप तेज खो देता है। सत्ता किरीट मणिमय आसन करते मनुष्य का तेज हरण। सत्ता मुकुट और मणियों से जुड़े हुए सिंहासन मनुष्य के तेज को हरण कर लेते हैं, उसे प्रभावहीन बना देते हैं। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। मनुष्य धन संपत्ति पाने के लिए ललचाता है, पर यही धन संपत्ति उसे नष्ट कर देती है। आगे देखिए, चांदनी पुष्प छाया में पल, नर गले बने सुमधुर कोमल, पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अडर में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। शब्दार्थ देखिए, चांदनी पुष्प छाया में पल, नर गले बने सुमधुर कोमल, पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अधेड़ में जिए बिना। आतप यानी धूप, अधड़ यानी आंधी। वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। चांदनी और फूलों की छाया में रहकर मनुष्य सुंदर कोमल भले बने, किंतु कष्टों का अमृत पिए बिना, धूप और आंधी सहे बिना न वह पुरुष कहला सकता है और न मुश्किलों को पार कर सकता है। उड़ते जो झंझावतों में, पीते जो वारी प्रपांतों में, सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फणी बंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं।
शब्दार्थ देखिए, उड़ते जो झंझावतों में, पीते जो वारी, वारी यानी पानी, प्रपांतों में, प्रपांतों यानी झरना, सारा आकाश अयन जिनका, अयन यानी घर, विषधर भुजंग भोजन जिनका, भुजंग यानी सांप, वे ही फणीबंद छुड़ाते हैं, फणीबंद यानी नागपास, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। उड़ते जो झंझावतों में, पीते जो वारी प्रपांतों में, सारा आकाश अयन जिनका, विषधर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फणी बंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। भगवान श्री कृष्ण से कर्ण कहते हैं, जो आंधी तूफानों में उड़ते रहते हैं, झरनों का पानी पीते हैं, सारा आकाश जिनका घर है और जहरीले सांप ही जिनका भोजन है, ऐसे गरुड़ ही सांप के बंधन से मुक्त करा सकते हैं और धरती के हृदय को शीतलता देते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण, मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विष उछे छोड़, रणखेत पाटना है मुझको, अही पास काटना है मुझको। शब्दार्थ समझिए। मैं गरुड़ कृष्ण, मैं पक्षीराज, पक्षीराज यानी गरुड़, सिर पर न चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद, विपद यानी संकट, विपद घोर, सकता न किसी विष उसे छोड़, रणखेत पाटना है मुझको, रणखेत यानी युद्ध क्षेत्र, अही पास काटना है मुझको, अही पास यानी सांप का बंधन।
मैं गरुड़ कृष्ण, मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपत घोर, सकता न किसी विष उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अही पास काटना है मुझको। कर्ण भगवान से कहते हैं, मैं ऐसा गरुड़ पक्षी हूँ, मुझे अपने सिर पर मुकुट नहीं चाहिए। इस समय दुर्योधन संकट में फंसा हुआ है, मैं किसी भी तरह उसे छोड़ नहीं सकता। मुझे युद्ध क्षेत्र में उतरना है और दुर्योधन के नाग पास को काटना है। मित्रों, कविता का भावार्थ यहाँ समाप्त हुआ। आज का आपका गृह कार्य है, इस कविता को आपको लिखना है। प्रणाम, अस्तु।